शास्त्र में कहा गया कि स्वयम भगवान राधरानी के चरण की सेवा करते हैं राधे सर्व अपराधम में क्षमस्व परमेश्वरी हे परमेश्वरी राधरानी ममसर्व अपराधम क्षमस्वर मेरे सभी अपराधों को आप ख्षमा करे यस्याह पाद रेणुम विश्वभरता विलुंठन राधरानी के चरण कमल का महिमा गाते हुए व्यासदेव जी लिखते हैं वेद में यस्याह पाद रेणुम श्रीमती राधरानी के चरण रज को पाने के लिए विश्व भरता कृष्ण विलूंटन लोट पोटते हैं लोटते हैं घिरते हैं रेंगते हैं भागवान कृष्ण विश्व भरता होकर लोटते हैं ताकि श्रीमती राधारानी के चरण रजस परशित हो जाए उनका जीवन हर आचारिय यही कहते हैं व्यासदेव जी तो वेदों में पुराणों में अनंत प्रमान दिये हैं कई लोग तो ये भी शिकायत करतेंगे आपके इसकौन वाले आपके गवडिये वाले पतानी कपोल कालपित धारणा प्रस्तुत कियें कि कोई राधा तत्व है परन्तु ये कालपनिक है कई लोग कहते हैं ये परन्तु ये केवल अज्यान का प्रतीक है अज्यान की प्रस्तुती है जो शास्तर का रटन-पटन करें ठीक से अध्यान करें प्राय असंभव है राधा तत्व को छोड़ना प्राय असंभव क्यों? क्योंकि भक्त और भगवान अभिन है अभिन अर्था जो शुद्ध भक्त हैं वो इस जगत में भी देखा गया माता पिता तो जगत जननी माता पिता हो तो पुत्र पवत्र होते हैं ये पूरा जगत सभी अनंत जीव भगवान के अंश हैं पुत्र हैं और माता रूपी राधरानी और पिता रूपी पिता अहम अस्य जगतो माता भाता पिता महा गीता तो चलिए वेद तो हो गया अभी पुराणों में भी थोड़ा उलेख है राधरानी का तो चलिए वहाँ भी थोड़ा भ्रमन करते हैं पुराणों की गलियों से व्याजदेव जी बताते हैं मेरे पीछे-पीछे दोरा है यथा राधा प्रिया विश्णो तस्या कुंडम प्रियम तथा सर्वगोपेशु सैवईका विश्णोर अत्यंत वल्लभा व्याजदेव जी केवल राधा तत्वनी अव राधा कुंड की महिमा गा रहे हैं राधा कुंड की महिमा तब हो पहले जब राधा तत्व की महिमा गाई जाए वो कहते हैं यथा राधा प्रिया विश्णो तस्याह कुंडम प्रियम तथा जिस प्रकार राधारानी कृष्ण के लिए बहुत प्रिया है उसी प्रकार उनका कुंड राधा कुंड भी कृष्ण क उनके अधिक सर्वोतम स्थान किनी और का नहीं व्याजदेव जी बताते हैं रोकते नहीं वहाँ आगे गाते हैं राधा शब्द का परिभाशा अर्थ भावार्त और शब्धा अर्थ प्रस्तुत करते हैं क्रिपाय दो रहा है राशब्धो चारण मात्रेण यामी श्रवन लोभतह दाशब्धो चारण पश्चात ददामी भक्ति मुत्तमाम अभी भगवान की वानी भगवान श्री कृष्ण कह रहे हैं राधा उच्चारण मात्रेण सब कहें राधा जोर से जोर से राधा शास्त्र नहीं वो तो बस हाँ नहीं था जब आप राधा कहें मैं बुला हाँ कितने ध्यान पूर्वक सुनते देखिए मैं सास लूँ तो सब सास भी ले रहे हैं रा उच्चारण मात्रेण शास्त्र में तो कहा गया भगवान की वानी द्वारा रा केवल उचरन मात्र से क्या होता है यामी श्रवन लोबत भगवन कहते हैं श्रवन लोबी होकर मैं सुनने आता हूँ और रा के पश्चात धा शब्ध उचारन पश्चात रा के बाद यदि कोई धा भी बोल दे ददामी भक्तिम उत्तमाम मैं केवल सुनता नहीं, ऐसे साधक को मैं भक्ति प्रदान करता हूं, केवल भक्ति नहीं, भक्ति उत्तमाम, ब्रज भक्ति, माधुरिय भक्ति प्रदान करता हूं